हमारे बाबा हेल्थ चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर करना न भूले।
नमस्कार दोस्तों, बाबा हेल्थ चैनल में आपका स्वागत है। आज हम आपके लिए लेके आए कुछ नया, कुछ बेहतर, जिससे आपके और आपके परिवार का कल्याण कर सकें। आज हम आपको बताना चाहेंगे, यह तिलक है, जो तिलक लगाकर आप जिसके भी सामने जाएंगे वह आपसे सम्मोहित हो जाएगा। यह कोई सिद्ध करने की ज़रूरत नहीं है, बस पूरी विधि आप अच्छी तरह से सुन लें जो हम बताने वाले हैं आपको। इसमें आपको करना क्या है, हम सारी विधि आपको बताएंगे। आप हमारे चैनल पे बने रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अगर सब्सक्राइब नहीं किया है, बेल आइकन के बटन को दबा लेना, जिससे हमारा अगला वीडियो आप तक बहुत जल्दी पहुंच जाए। फिर हम आपको बताने वाले हैं, आपको इसकी जो विधि है, इसको प्रयोग करने का तरीका हम बता देते हैं। आपको मंत्र हमने डिस्प्ले पे दे दिया है। यह मंत्र जो हमने डिस्प्ले पे दिया है, इसका विधि कैसे करना है आपको। सफ़ेद एक चनोटी होता है, सफ़ेद चनोटी। अगर आपको पता नहीं है, किसी पंसारी की दुकान पे जाके जो है पता कर लेना। अगर आपके आसपास कोई बुजुर्ग है, बुजुर्ग से पूछना, बता देगा। सफ़ेद चनोटी जो होता है, सफ़ेद चनोटी जो है उसको आप लेना है। उसके बाद उत्कंठा जो होता है, उत्कष्ठा, उसको उसकी जड़ लेनी है जो है आपको। सफ़ेद चनोटी और उस उत्कंठा, ये दोनों इसका जड़ लेना है और सफ़ेद चनोटी लेना है। इन दोनों को अच्छी तरह जो है बारीक एकदम उसको पीस कर एकदम बारीक जो है उसका पेस्ट बनाना है। जब एकदम बारीक पेस्ट बनाना है तो यह जब मंत्र हम जो जो दिए हैं आपको डिस्प्ले पे, इस मंत्र को सिद्ध कर लेना। दीपावली, दशहरे, एकादशी, पूर्णिमा, नवरात्रि, तो इस मंत्र को आपको 108 बार जो है पढ़कर मंत्र सिद्ध कर लेना, क्योंकि मंत्र सिद्ध करोगे फिर कार्य करेगा। तो जब आपको यूज करना है, जब इसका प्रयोग करना है, उस समय आपको लेना है, हमने आपको पहले ही बता दिया है, सफ़ेद चनौठी। उसके बाद उस जो उत्कंठा की जड़, दोनों को पीस कर अच्छे से पेस्ट बनाएं। पेस्ट बनाने के बाद आपको पूरे शरीर पे, अपने पूरे शरीर पे जो है मालिश करना। जैसे तेल तेल लगा के मालिश करते हैं, इस प्रकार आप पूरे शरीर पे जो है मालिश करें।
जब आप पूरे शरीर पे मालिश करेंगे, उसके बाद आप जिसके भी सामने जाएंगे, जो भी व्यक्ति जिसे आप सम्मोहित करना चाहते हैं, जिसको आप अपने वश में करना चाहते हैं, जब आप इतना सब करते हुए जब उसके सामने जाएंगे तो फिर क्या होगा कि आप देखेंगे बहुत ही आश्चर्यचकित होगा आपके साथ, क्योंकि जो व्यक्ति आप जिसको सम्मोहित करना चाहते हैं, जिसे अपने वश में करना चाहते हैं, वह आपसे सम्मोहित हो जाएगा, आपके बस में हो जाएगा। तो यह एक सम्मोहन करने का जो हमने तिलक दिया है, यह बहुत ही पावरफुल तिलक है। shabar mantra है दोस्तों। shabar mantra से हम आपको जो भी देते हैं, shabar mantra देते हैं, जो आपको अति शीघ्र कार्य करे, अति शीघ्र आपको लाभ हो। तो जब आप किसी भी कोर्ट कचहरी में जाएं, किसी भी अधिकारी के सामने जब आप उससे मिलने जाएं, तो आप इसका प्रयोग करें। जब आप अपने इच्छित कार्य करवाना चाहते हैं किसी अधिकारी से, तो आप यह प्रयोग करें। वह अधिकारी आप देखेंगे आपके इच्छा के अनुसार कार्य करेगा, आपके जो कार्य करेगा, जो चाहेंगे उस हिसाब से आपका सारा कार्य जो है वह अधिकारी करने लगेगा। यह एक बहुत ही पावरफुल और तीव्र मंत्र है। इस मंत्र को आपको कोई बताएगा नहीं। यह अधिकारी हुए कोई भी जिससे आप कोर्ट कचहरी में जाना चाहते हैं, जहाँ भी थाने पे जाना चाहते हैं, इसका प्रयोग करके आप जाएंगे, देखेंगे। आप जब थाने पे जाएंगे देखिएगा, आप पुलिस जो होगा आपके इच्छित, आप जैसा चाहेंगे उस हिसाब से कार्य करने लगेगा, आपके अनुकूल कार्य करने लगेगा। तो यह बहुत ही शक्तिशाली मंत्र है, इसका प्रयोग कीजिए और अपने जीवन में परिवर्तन लाइए। तो हम हमेशा आपकी सेवा में कुछ नया कुछ बेहतर लेके आते रहते हैं, जिससे आपके और आपके परिवार का कल्याण कर सकें। जय महाकाली, जय महाकाल। भगवान भोलेनाथ सदा आप पर दया बनाए रखें, यही मनोरथ के साथ हमेशा आपकी सेवा में लेके आते रहते हैं।